तो गाइज़ आज मैं आपके लिए बहुत बेहतरीन download manager लेके आया हूँ। अगर आप पहले बाय the way IDM को आप यूज़ किए होंगे internet download manager, तो जैसे मैं आपको बता दूं ये जो download manager है IDM का जस्ट अल्टरनेटिव है। और IDM आप जैसे यूज़ किए हैं तो आपको ये भी मालूम होगा कि उसमें सेवन डेज़ का फ्री ट्रायल मिलता है और उसके बाद आपका पेड वर्जन पे स्विच हो जाता है, जिस कारण से आप किसी भी फाइल को फिर डाउनलोड वगैरह नहीं कर पाते हो। लेकिन ये जो download manager है ये ऐसा नहीं है, इसमें पेड वगैरह से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम नहीं है और आप इसे बहुत लॉन्ग टर्म तक आप इसे यूज़ भी कर सकते हो और इसमें लार्ज फाइल बहुत ही ईजिली तरीके से आपका डाउनलोड भी हो जाता है। तो चलिए इसे डाउनलोड और इंस्टॉल कैसे करना है और आपको इसके यूजेस के बारे में भी मैं आपको आगे बताऊंगा। तो सबसे पहले आप किसी भी एक ब्राउज़र को आप यहाँ पे ओपन कर लीजिएगा। ओपन करने के बाद फिर आपको यहाँ पे टाइप करके सर्च करना है AB Download Manager और आपको ये पहला ही ऑप्शन आपको यहाँ पे शो हो जाएगा AB Download Manager का। तो आपको इस ऑप्शन पर आपको चले जाना है और इसका जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो इस तरह से ओपन होगा। और आप यहाँ पे देखोगे यहाँ पे फ्री डाउनलोड्स भी यहाँ पे लिखा हुआ है, मैंने ये फ्रीली अवेलेबल है और आप इसे डाउनलोड कर स्क्रॉल डाउन करोगे तो आपको इसका इंटरफेस भी आपको यहाँ पे शो हो जाएगा। और आप इसे बहुत इजी तरीके से पोज और रिज्यूम भी कर सकते हो किसी भी डाउनलोड फाइल को। और आप यहाँ पे बहुत सारे आपको फीचर्स भी देखने को मिल जाते हैं, तो आप इसके रिलेटेड और भी पढ़ सकते हो। और जैसे मैं आपको बता दूं कि अनदर download manager के रिलेटेड ये जो download manager है ये ज़्यादा फास्टर है डाउनलोड के कंपैरिजन में किया जाए तो। और इसे डाउनलोड कैसे करना है तो आपको यहाँ पे गेट ऐप पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है और आपके सामने कुछ इस तरह का पॉपअप शो होगा। तो अगर आप यहाँ पे लिनक्स अगर आप यहाँ पे यूज़ कर रहे हो तो आप यहाँ पे लिनक्स वाले ऑप्शन पे अगर आप यहाँ पे क्लिक कीजिएगा। तो जैसे मैं यहाँ पे विंडोज़ यूज़ कर रहा हूँ तो मैं यहाँ पे विंडोज़ वाले ऑप्शन पे क्लिक किया हूँ। क्लिक करने के बाद अब आप यहाँ पे देखोगे यहाँ पे डाउनलोड का आपको यहाँ पे दो ऑप्शन शो होगा, ई एक्स ई फाइल डाउनलोड का और जिप फाइल डाउनलोड का। तो आप अपने अकॉर्डिंग किसी भी ऑप्शन पे आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हो। जैसे मैं यहाँ पे ई एक्स ई ही फाइल डाउनलोड कर लेता हूँ। अब आप यहाँ पे देखोगे यहाँ पे मेरा ये डाउनलोड होना स्टार्ट हो गया है। तो यहाँ पे कुछ मिनट का यहाँ पे टाइम लग रहा है। तो यहाँ पे जब डाउनलोड हो जाता है तो मैं आपको उसके बाद दिखाता हूँ कि करना क्या है। डाउनलोड हो जाने के बाद अब आपको करना क्या है, जैसे आप यहाँ पे देखो डाउनलोड हो गया है। डाउनलोड होने के बाद अब आप यहाँ पे थर्ड नंबर स्टेप आप यहाँ पे देखोगे डाउनलोड ब्राउजर एक्सटेंशन। तो आप यहाँ पे जो भी ब्राउजर आप यहाँ पे यूज़ कर रहे हो, अगर फायरफॉक्स अगर आप यहाँ पे यूज़ कर रहे हो तो आपको इस फायरफॉक्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे मैं यहाँ पे क्रोम यूज़ कर रहा हूँ तो मैं यहाँ पे क्रोम वाले ऑप्शन पे क्लिक कर मैं इसका एक्सटेंशन को ऐड कर लूँगा। तो यहाँ पे आपको एक्सटेंशन ऐड का आपको यहाँ पे ऑप्शन आपको यहाँ पे शो होगा, तो आपको इसके एक्सटेंशन को ऐड कर लेना है। जैसे आप IDM में एक्सटेंशन वगैरह कैसे ऐड करते थे, ठीक उसी तरह आपको यहाँ पे इसे ऐड कर लेना है। तो यहाँ पे मेरा जो एक्सटेंशन है वो यहाँ पे ऐड हो चुका है। जैसे आप यहाँ पे देखोगे तो मैं यहाँ पे इसे पिन अप कर लेता हूँ। पिन अप कर लेने के बाद और आपका जो सॉफ्टवेयर है जहाँ पे भी डाउनलोड हुआ है तो आपको उस डाउनलोड वाले सेक्शन पे चले जाना है। जैसे मेरे यहाँ पे डाउनलोड वाले फोल्डर में डाउनलोड हो गया है, जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो। तो आपको इसके ऊपर राइट क्लिक कर कर आपको यहाँ पे रन एज एडमिनिस्ट्रेटर की हेल्प से आपको अब इसे इंस्टॉल करना है। तो हो सकता है आपको यहाँ पे डोंट रन का आपको यहाँ पे इस तरह का ऑप्शन शो हो, तो आपको यहाँ पे मोर इन्फो वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और आपको यहाँ पे रन एनी वे पे आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। और आपके सामने इंस्टॉलेशन का कुछ इस तरह का इंटरफेस शो होगा, तो आपको यहाँ पे इसे नेक्स्ट करना है।
I agree कर लेना है, फिर आपको यहाँ पे इसे इंस्टॉल करना है और यहाँ पे इंस्टॉलिंग यहाँ पे होना स्टार्ट हो जाएगा। तो आप यहाँ पे ज़रा कुछ सेकंड ज़रा वेट कीजिएगा। तो यहाँ पे मेरा ये फाइनली इंस्टॉल हो चुका है। जैसे आप यहाँ पे देखोगे सेटअप वाज कंप्लीटेड आपको यहाँ पे शो हो रहा है। तो आपको इसे अब इसे नेक्स्ट करना है और आपको इसे फाइनली फिनिश कर देना है। और आप यहाँ पे डेस्कटॉप पे देखोगे यहाँ पे मेरा जो download manager है वो आपको यहाँ पे इसका आइकन आपको यहाँ पे शो हो जाएगा। तो आप इसके ऊपर क्लिक करके आप इसे ओपन कर लीजिएगा। अब आप यहाँ पे देखोगे यहाँ पे मेरा जो download manager है यहाँ पे ओपन हो चुका है। तो चलिए जैसे मैं आपको इसके कुछ फीचर्स के बारे में जैसे मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे मैं यहाँ पे फाइल वाले ऑप्शन पे गया हूँ। अब आप यहाँ पे देखोगे यहाँ पे न्यू डाउनलोड का ऑप्शन आपको यहाँ पे शो होगा। तो आप इसके ऊपर क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का पॉपअप शो हो जाएगा। तो आपका जो भी फाइल है उस फाइल का आप यहाँ पे डाउनलोड लिंक आप यहाँ पे पेस्ट करके आप उसे डायरेक्टली आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। अब मैं यहाँ पे नेक्स्ट ऑप्शन पे जाता हूँ। इंपोर्ट फ्रॉम क्लिपबोर्ड का भी आपको यहाँ पे ऑप्शन शो हो जाता है, बैच डाउनलोड का भी ऑप्शन शो हो जाता है, फिर आपको यहाँ पे एग्जिट का भी ऑप्शन आपको यहाँ पे शो हो जाता है। तो आप डायरेक्टली एग्जिट पे क्लिक करके आप उसे एग्जिट कर सकते हो। और यहाँ पे यहाँ पे टास्क वाले ऑप्शन पे जाओगे तो आप यहाँ पे स्टार्ट स्टॉप डिलीट का भी आपको यहाँ पे ऑप्शन शो हो जाएगा। जो भी फाइल अगर आपके यहाँ पे डाउनलोड हो रहा है एट द टाइम तो आप उसे डिलीट कर सकते हो। फिर आपको यहाँ पे डाउनलोड ब्राउजर इंटीग्रेशन का भी ऑप्शन आप शो हो जाएगा। आप कोई भी ब्राउजर के साथ इंटीग्रेट करना चाहते हो तो आप इजीली आप यहाँ से इंटीग्रेट कर सकते हो। तो आपको यहाँ पे सेटिंग का भी ऑप्शन शो हो जाएगा। तो आप चाहे तो आप यहाँ पे लाइट मोड या डार्क मोड वगैरह आप यहाँ पे रख सकते हो अपने अकॉर्डिंग। जैसे मैं यहाँ पे रख रहा हूँ डार्क मोड, तो आप यहाँ पे इसे रख सकते हो। और भी बहुत सारे फीचर्स, लैंग्वेज वगैरह के रिलेटेड फीचर्स देखने को मिल जाएंगे। फिर डाउनलोड इंजन में भी आपको यहाँ पे बहुत सारे फीचर्स आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। तो आप अपने अकॉर्डिंग आप यहाँ पे देख सकते हो कौन कौन से क्या क्या फीचर्स है। और आप यहाँ पे हेल्प वाले ऑप्शन पे जाओगे तो आपको यहाँ पे सपोर्ट एंड कम्युनिटी का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। अबाउट का भी आपको यहाँ पे सेक्शन देखने को मिल जाता है। तो आप इस इस एप्लीकेशन के रिलेटेड आप यहाँ पे और भी डिटेल वगैरह देख सकते हो अबाउट में जाकर। और आपको यहाँ पे रिज्यूम पोज का भी, स्टार्ट का भी, स्टॉप का भी डायरेक्टली आपको यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो चलिए अब मैं यहाँ पे किसी फाइल को आपको यहाँ पे डाउनलोड करके दिखाता हूँ कि यहाँ पे ये किस तरह से वर्क करता है। तो मैं यहाँ पे अपने ब्राउज़र को ओपन कर लिया हूँ और यहाँ पे मैं गूगल को ओपन कर लेता हूँ। तो यहाँ पे फॉर एग्जांपल के तौर पे मैं यहाँ पे इंटेल का एक ड्राइवर को यहाँ पे डाउनलोड करके आपको यहाँ पे दिखा दे रहा हूँ, जो इंटेल का ग्राफिक्स ड्राइवर है। तो यहाँ पे मैं ग्राफिक्स वाले ऑप्शन पे जाता हूँ और यहाँ पे मैं इंटेल सेवन हाँ seven to ten generation processor graphics वाला ऑप्शन को यहाँ पे मैं डाउनलोड पे क्लिक करके यहाँ पे डाउनलोड करता हूँ। तो जैसे आप यहाँ पे देखोगे यहाँ पे मेरा इस तरह का ऑप्शन शो हो रहा है, पॉपअप शो हो रहा है डाउनलोड के लिए, जो मेरा ग्राफिक्स ड्राइवर मैं यहाँ पे जो डाउनलोड करना हूँ। और यहाँ पे उसका साइज़ भी यहाँ पे शो हो जा रहा है। तो आप यहाँ पे डाउनलोड पे क्लिक करके आप उसे ईजिली तरीके से आप यहाँ पे इस तरह से डाउनलोड कर सकते हो। यहाँ पे टाइमिंग वगैरह, स्पीड वगैरह सब कुछ आपको यहाँ पे शो हो रहा होगा, जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो। यहाँ पे नीचे की ओर भी आपको और भी ऑप्शन शो हो रहे हैं। अगर आप यहाँ पे चाहे तो आप डायरेक्टली यहाँ से पोज कर सकते हो। और जैसे मैं जैसे मैं आपको बता दूं कि अगर बाय द वे आपके यहाँ पे डेटा वगैरह, आपका इंटरनेट डेटा वगैरह खत्म हो जाता है तो आप यहाँ पोज कर सकते हो, या अभी कुछ टाइम के लिए अगर आप यहाँ पे पोज करना चाहते हो तो पोज कर सकते हो। इन केस अगर आपको वन डे बाद या टू डे बाद अगर आपको यहाँ पे रिज्यूम करना है तो आप इसे इस तरह से रिज्यूम भी कर सकते हो। अगर आप यहाँ पे सेटिंग्स में जाओगे तो आप यहाँ पे स्पीड लिमिट भी आप यहाँ पे अपने अकॉर्डिंग आप यहाँ पे सेट कर सकते हो। तो अभी फिलहाल तो मैं यहाँ पे सेट नहीं करना हूँ, लेकिन आप यहाँ पे सेट कर सकते हो। तो ठीक IDM के जैसा ही यहाँ पे वर्क कर रहा है।
तो गाइज मैं फिर मिलता हूँ नेक्स्ट video में। Till then and bye bye.
और एक बात और, SUBSCRIBE बटन पे दो तीन फैट लगा दीजिएगा जिससे SUBSCRIBE हो जाए और घंटी वंटी गिर जाए।